तो दोस्तों यहाँ पर आपको VSP और VSN voltage check करना है प्लस फाइव। अब इन दो कैपेसिटर पे कौन कौन से, एक हो गया आपका ये कैपेसिटर, एक हो गया ये, यहाँ पर आपको चेक करना है प्लस फाइव और यहाँ पे चेक करना है ये वाला कैप, ये नहीं, यहाँ पर माइनस फाइव, ये वाले कैपेसिटर में तो आपको प्लस ट्वेल्व वोल्टेज मिलना चाहिए। ये डायोड पे एक और आपको चार, एक और बूस्ट वोल्टेज मिलना चाहिए आफ्टर पावर और यहाँ पे आपको चार, यहाँ पे चार, यहाँ पे चार वोल्टेज, ये बूस्ट कॉइल पे चार और इस बूस्ट कॉइल पे भी चार, और दोनों बूस्ट कॉइल आपकी कंटिन्यूटी भी मानने चाहिए। ये जो कॉइल लगे हुए हैं यहाँ पर, ये जो जो छोटे कॉइल है कैट वन के कॉइल है, कैट वन कैट वन टू, ये आपको सिर्फ बी मानने चाहिए और आपको यहाँ पर रीडिंग आनी चाहिए। अगर मैं वोल्टेज की बात करूँ तो यहाँ पे पॉइंट जीरो फोर।
इंडिया का नंबर वन इंस्टीट्यूट कौन है?
तो हाय दोस्तों, मेरा नाम है Devratn Agrawal. आप जैसे कि देख रहे हैं, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ बहुत अहम सेक्शन और ये मैं पूरा एक क्लास के तौर पे आपको यहाँ पे समझाना चाहता हूँ कि किस तरीके से एक AsiaTelecom अपने स्टूडेंट को ट्रेनिंग देता है। हालांकि ये आपको सोल्यूशन जो मैं आपको आज देने वाला हूँ ये है आपके सैमसंग का जे सिक्स प्लस, जिसका मैं आपको डिस्प्ले लाइट आईसी का पूरा आपको आप जैसे कि देख रहे होंगे यहाँ पे मैंने नक्शा बना के यहाँ पर आपके लिए बहुत मेहनत की हमने, यहाँ पर पूरा इसका डिज़ाइन किया हुआ है। ये इसका आईसी हो गया, ये इसका हमने लेआउट बनाया हुआ है और दोस्तों यहाँ हमने बनाया है इस आईसी का आपका स्कीमेटिक, ताकि आपको समझा सके कि ये आईसी कैसे यहाँ पर काम करती है और क्या है इस आईसी में सारा फंक्शन एक डिस्प्ले और लाइट का। ये Video आपको बहुत पसंद आने वाला है और Video को बहुत लंबा ये Video हो सकता है क्योंकि ये Video मैं कुछ भी कमी नहीं छोड़ना चाहता, तो इस Video को देखिएगा। पर मेरे को सबसे पहले जितना हो सकता है लाइक they दीजिएगा क्योंकि इस पर मैंने बहुत मेहनत की आप लोगों के लिए। ये जो मोबाइल फ़ोन है मैं बता दूं, ये मुझे अपने यहाँ लोकल Technician उनसे मुझे मिला हुआ है और मैंने खास तौर पे उससे बोला था कि भाई मुझे सैमसंग पर कोई भी फ़ोन आया तो मुझे ज़रूर देना, मैं उस पर बना सकूँ एक लाइट का सेक्शन, क्योंकि मुझे लाइट का सेक्शन सैमसंग पर समझाना था। बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे थे कि सर हमको लाइट के सेक्शंस सैमसंग में बताइए, क्योंकि सैमसंग में किस तरह की आईसी आती है, उस पर क्या काम होता है, क्योंकि जे फोर, जे सिक्स और जे एट इनमें बहुत ज़्यादा मसले देखे गए हैं और बहुत ज़्यादा लोग इस पर काम नहीं कर रहे हैं। तो मैं सच बताऊँ, अगर आपको इसका डायग्राम भी ढूंढने जाओगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ जाएगी, क्योंकि डायग्राम भी अवेलेबल नहीं है, जो कि आपको बहुत मुश्किल से मिलेगा, बट मिल गया तो अच्छी बात है। डायग्राम रीड करना भी आना चाहिए, नहीं आया तो AsiaTelecom को जरूर ज्वाइन करना। चलिए ठीक है, यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ, सबसे पहले मैं इस फ़ोन में बता दूँ, देखिए इस फ़ोन में मैं डिस्प्ले लगाता हूँ, इस फ़ोन में लाइट और डिस्प्ले दोनों नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इस फ़ोन में हम सबसे पहले देखें तो हमने इस फ़ोन में यहाँ पर लगा दिया है, मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर ये देखिए, ये फ़ोन में हमने लगा दिया है, दिख रहा है आपको। अब मैं इस फ़ोन को ऑन करूँगा तो ये वाइब्रेट होता है और बेसिकली अगर मैं डीसी से भी दिखाऊं तो ये ऑन हो रहा है। देखिएगा, आपको शायद आवाज़ ना आए, फिर भी मैं कोशिश करूँगा।
ये देखिए हल्का सा आपको वाइब्रेशन महसूस हुई होगी। तो ये जो वाइब्रेट हो रहा है मतलब ये फ़ोन ऑन हो रहा है, पर दोस्तों इसमें लाइट और डिस्प्ले नहीं आ रही है। तो चलिए इसका हम लाइट और डिस्प्ले सेक्शन बनाएंगे। पर सबसे पहले कि हमें क्या क्या चेक करना है, क्या क्या चेक नहीं करना है, तो मैंने यहाँ पर डायग्राम प्लस मैंने यहाँ पर इसका फ़ोटो भी यहाँ पे मैंने ले लिया है। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर इसका फ़ोटो भी यहाँ पर आ गया है। तो ये फ़ोटो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। इस फ़ोटो के अंदर जो डायग्राम है कि कहाँ मैं क्या क्या चेक करूँगा, तो आप उसके हिसाब से स्क्रीनशॉट ले लेना और वहाँ वहाँ वोल्टेज लिख लेना। आपको कभी भी, मैं दावा करता हूँ दोस्तों, ये मैं दावा करता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद में आपको कभी भी सैमसंग के J six, J six plus, J four इसमें कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये वीडियो पर पूरा देखिएगा और लाइक और सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। और पसंद आए तो और सीखने का मन हो तो हमारे Course को ज्वाइन कीजिए, हमारे हमारे AsiaTelecom को ज्वाइन कीजिएगा। देश के बहुत ही बेहतरीन टीचर जैसे कि आपको मिलेंगे फिरोज सर, दुर्गेश सर और मिलन सर, और मिलेगा और आपको मिलूंगा मैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बता दूं, ये हमारा आईसी है। जो आईसी हमारा डिज़ाइन किया गया है वो आईसी लाइट प्लस डिस्प्ले दोनों को ही कंट्रोल करता है। और वो आईसी आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा, जैसे कि मैं यहाँ पे आपको दिखा दूं। ये देखिए, ये वो आईसी है आपका। और इस आईसी के पास आपको दो बूस्ट कॉइल देखने मिलेंगे, डायोड देखने को मिलेगा। जनरली आप सोचते होंगे यार दो बूस्ट कॉइल क्यों, भाई एक बूस्ट कॉइल से ही काम होता है, ये दो बूस्ट बूस्ट कॉइल क्यों लगे हैं? क्योंकि ये आईसी है ना डिस्प्ले, ये आईसी डिस्प्ले प्लस लाइट दोनों है, तो इसलिए यहाँ पर दो बूस्ट कॉइल यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। तो एक बूस्ट कॉइल लगा हुआ है L double six zero five और एक बूस्ट कॉइल लगा है एल डबल जीरो थ्री। तो सबसे पहले आ, मैं आपको बहुत मेन मेन बातें बता देना चाहता हूँ कि हमेशा सबसे पहले लाइट सेक्शन में आप क्या चेक कीजिए। सबसे पहले आप लाइट सेक्शन में अगर आपको नॉलेज है, नहीं है तो आप डायरेक्ट कनेक्टर पर जाकर आप वोल्टेज चेक कर सकते हैं। पर मैं हमेशा स्टूडेंट को बोलता हूँ कि सबसे पहले लाइट सेक्शन में इनपुट वोल्टेज की सप्लाई, इनपुट वोल्टेज जो कि डायोड, कैपेसिटर, ये दो कैपेसिटर, ये देखिए एक डायोड ये लगा हुआ है, ये आपका एक कैपेसिटर ये, और ये कॉइल जो आपका लगा हुआ है सीरीज कनेक्शन में, और ये आपका कैपेसिटर एक दो तीन चार, इस पर आपको चार वोल्टेज चेक करना है जो कि हम चेक करेंगे। पहले मैं आपको पूरा समझा दूं, आप इसको पूरा समझ लेना। आप देख रहे होंगे कि आ, यहाँ पर ये डायोड की जगह निकली हुई है, तो यहाँ पर डायोड नहीं है ऑब्वियस। और यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा ये आपका वो कॉयल है और ये आपका एक और ये ये दो कैपेसिटर आपके बी बैट बी पी एच, मतलब यहाँ पर बी बैट से कनेक्टिविटी नहीं मिलेगी, आपको मिलेगी बी पी एच, मतलब voltage pump power, power IC से आपको चार वोल्टेज यहाँ पे देखने को मिलेंगे। पर ये वोल्टेज आपको देखने ही मिल ही जाएंगे जैसे आप बैटरी लगा दोगे तो। तो हमारे को बेसिकली यहाँ पर इसके भी हम आपको बता दूं, यहाँ पर ये हमारा आपका ग्राउंड है, यहाँ पे आपको वोल्टेज देखने को मिलेंगे, यहाँ दोनों पर आपको वोल्टेज देखने में, इसके नीचे और इधर आपको वोल्टेज देखने को मिलेगा। सो सबसे पहले आप यहाँ पर वोल्टेज प्लस यहाँ पर रीडिंग आप देखिएगा कि आपको रीडिंग यहाँ पे आ रही है कि नहीं आ रही है। तो आगे बढ़ते हैं, तो ये आपका देखिएगा तो ये आपकी ये आपकी लाइन है जो कि आपकी बीपीएच जा रही है, ठीक है। ये बेसिकली वोल्टेज आपको इन हो रहा है, जैसे यहाँ पे इन है। अब इसके साथ में अभी फिलहाल इतनी लाइन को लीजिएगा, ये लाइन लाइट का सेक्शन बता रहा हूँ। तो दोस्तों उसके बाद आपको यहाँ पर जो ये लाइन जाती हुई दिखाई देगी, देखिएगा यहाँ पर ये वाली लाइन देखिएगा। उसके बाद में ये जो लाइन आपको जाती हुई दिखेगी मिलेगी आपको L six double zero three, मतलब ये जो आपका कॉयल है, ये आपका दो कॉयल लगे जिसमें नीचे वाला आपका लाइट का कॉयल है और ऊपर वाला आपका है यहाँ पर एलसीएम का कॉयल। एलसीएम का कॉयल क्यों? क्योंकि जो वोल्टेज यहाँ पर आपको एलसीएम में मिलते हैं वो मिलते हैं आपको यहाँ पर प्लस फाइव और माइनस फाइव में, क्योंकि चार वोल्टेज को अगर पाँच वोल्टेज में बदलना है, मतलब यहाँ तो वोल्टेज बढ़ रहा है ना, तो बढ़ाने नहीं, तो यहाँ पे वोल्टेज बढ़ रहा है ना, तो वोल्टेज बढ़ाने के लिए कौन सा कंपोनेंट यूज करेंगे भाई? कैपेसिटर फिल्टरेशन के लिए हो गया, रजिस्टर आपका अवरोध करने के लिए हो गया, रेजिस्टेंस करने के लिए हो गया जिसको हम बोलते हैं। तो डायोड यहाँ पर आपकी स्विचिंग और प्रोटेक्शन कर देता है और इसके साथ ट्रांजिस्टर रेगुलेशन कर देता है। तो यहाँ पर हम बात करते हैं कि भाई कॉयल आपका बैलेंस कर देगा, तो बट कौन सा कॉयल आपका बूस्ट करता है, तो वो है बूस्ट कॉयल। तो बूस्ट कॉयल बेसिकली ये वाला जो बूस्ट कॉयल है ना, ये जो यहाँ लगा हुआ है, ये वाला जो बूस्ट कॉयल है ये आपको देगा plus five minus five voltage, और ये आपको बना के देगा आपके डिस्प्ले कनेक्टर पे, ये है वोल्टेज सप्लाई पॉजिटिव और वोल्टेज सप्लाई नेगेटिव, ठीक है। उसके बाद में ये और इसमें ये वाला जो बूस्ट कॉयल है, ये जो यहाँ लगा हुआ है, ये आपको देगा आपके प्लस ट्वेल्व वोल्टेज, क्योंकि यहाँ पर एक एलईडी यहाँ पर, क्योंकि हालांकि इसमें आईपीएस डिस्प्ले है, इसमें 24 वोल्टेज 20 17 कितने भी आ सकते हैं, जो आपको मिलेंगे प्लस बारह वोल्टेज करीबन यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले ये दो कॉयल आपको दिखा देता हूँ, देखिए यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ पर आपको पहला एक ये कॉइल और दूसरा एक ये कॉइल, तो ये नीचे वाला कॉइल आपका हो गया लाइट का सेक्शन और ऊपर वाला हो गया एलसीएम कॉइल। सो ये जो नीचे वाला कॉइल है इस डायोड के प्लस सिरे से आपको कंटिन्यूटी देखने को मिलेगी, और आप इस कॉइल को भी हटा के चेक करेंगे तो आपको चार वोल्टेज कॉइल में मिलेंगे, सेम आपको इस कॉइल में भी चार वोल्टेज मिलेंगे। ये कॉइल जैसे यहाँ पे टूटी हुई है, हालांकि कॉइल ऊपर से टूटे तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर वो पर वो अंदर से नहीं ब्रेक होनी चाहिए। और ऐसे टर्म्स में अगर मान लीजिए हम आईसी पे काम करते हैं उसके बाद नहीं हुआ तो हम कॉइल भी यहाँ पे चेंज करके जरूर देखेंगे। तो ये हमारा ये है। तो सबसे पहली बार हम बात कर लें कि हमारे यहाँ पर ये डायोड है, यहाँ पर हमें चार वोल्टेज मिलना चाहिए। इससे होते हुए बैलेंस करता है हमारे जो नॉर्मल कॉइल है। फिर फिल्ट्रेशन, जो इनपुट फिल्ट्रेशन आता है ताकि हमारे डीसी में फ्लक्चुएशन ना आए, किसी प्रकार की ब्लिंकिंग ना आए, और इस तरह से कैपेसिटर से होते हुए इस बूस्ट कॉइल पर चले जाता है और इस आईसी पर इनपुट हो जाता है। और इस बूस्ट कॉइल के बाद आप देखेंगे यहाँ पर मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। उसके बाद में दोस्तों ये मैं पहले आपको पूरा समझा दूँ, उसके बाद में इन सेक्शन को बनाते हैं, उसके बाद में फिर हम यहाँ पर काम बात करेंगे आगे की। तो यहाँ पर हम सबसे पहले क्या चेक करेंगे भाई, सबसे पहले नंबर पर हम ये इनपुट लाइन चेक करेंगे। दूसरे नंबर पे हम भाई ये कॉइल, तो हम कॉइल को अब देखिए कॉइल तो यहाँ पे चेक नहीं कर सकते, रीजन क्या है, कॉइल की कोई टिप्स तो आपको दिख नहीं रही है, तो कॉइल को आपको निकालना कर, निकालना पड़ेगा। तो आप कॉइल को चेक करने से अच्छा है आप डायोड को चेक कर लीजिए, क्योंकि डायोड पे चार वोल्टेज आ रहे हैं। अगर आप ऑफ कंडीशन में चेक करेंगे तो दोनों वो चार आएंगे, अगर आप ऑन कंडीशन में चेक करेंगे तो यहाँ पर प्लस बारह आना चाहिए और नहीं आ रहा है तो यही फॉल्ट है दोस्तों।
ठीक है, तो मैं डायोड पे चेक कर लूंगा। अगर डायोड पे मान लीजिए एक और चार वोल्ट एक और जीरो आ रहा है ना, तो इसका मतलब ये है कि ये डायोड खराब है हमेशा। तो ये डायोड को हम रिप्लेस करेंगे भाई, डायोड के दोनों और चार चार वोल्ट तो एटलीस्ट आने ही चाहिए, भले ही वो बूस्ट वोल्टेज बनाए ना बनाए। तो ये सारी चीज़ हम देखेंगे। सो ये हमारा डायोड लगा हुआ है, मतलब वोल्टेज सबसे पहले इस डायोड से होते हुए इस इस कॉइल से आपका फिल्ट्रेशन हुआ और इस कैपेसिटर से आपका फिल्टर होकर इस आईसी में V in V voltage input होकर इस कॉइल के माध्यम से बूस्ट होगा, जो बूस्ट फ्रिक्वेंसी, हालांकि ये कॉइल बूस्ट नहीं करता है, हालांकि कॉइल एकदम से बूस्ट नहीं करेगा जब तक कि ये इसको इनेबल नहीं करेगा आप सर्किट को। तो इनेबल करने के लिए क्या आपको मेन देखना है दोस्तों, चेक हम क्या कर सकते हैं भाई, अगर हम ये देखिए कि यहाँ पे चार वोल्टेज बन रहे हैं और बारह नहीं बन रहे हैं, तो हमें यहाँ पे देखना है ई एन सिग्नल, जो कि हमारा यहाँ पर ई एन सिग्नल है, एलसीडी बैकलाइट ई एन, जो कि हमारा यहाँ पे बी थ्री बॉल में आ रहा है और जो कि हमारे आईसी के अंदर है यह बी थ्री। पर बेसिकली यहाँ पर मेजर बात देखने को यह है कि इसके साथ कोई कंपोनेंट नहीं लगा है, मतलब ये सीधा सीपीयू में जाता है। तो अगर हमको यहाँ पर चेक करना है इसका ई एन सिग्नल, तो ये हमको इसको आईसी को निकाल कर इसके अंदर के जो पॉइंट है उस पर मेजरमेंट करके हमें चेक करना पड़ेगा, जो कि मैं करूंगा इस वीडियो में। पूरा देखिएगा इस वीडियो को, और फिर से बोल रहा हूँ लाइक जरूर कीजिएगा वीडियो पसंद आए तो। दो क्या क्या देखना है, पहले नंबर पे इनपुट, दूसरे नंबर पे भाई यहाँ पे देखिए चार चार, अगर नहीं आ रहा तो डायोड की भी प्रॉब्लम हो सकती है भाई। यहाँ पर अगर यहीं पे चार नहीं आ रहा है तो आपको यहाँ से यहाँ से आपको बी बैट पे उठा के आपको क्या मार देना है, जंपर। यहाँ से उठा के आपको बी बैट पे उठा के जंपर मार देना है, तो आपका यही काम हो जाएगा। आपको सिर्फ इनपुट यहाँ पे चार वोल्टेज देना है, हालांकि आप इसमें पावर आईसी को रिवॉल्व करेंगे तो ये काम आपका और अच्छा हो जाएगा और बेहतर हो जाएगा, ठीक है। तो आ, दोस्तों इस आईसी में है ना कंट्रोलिंग करने के लिए ना आईसी से जो सीपीयू से जो आपको आई टू सी लाइन मिलती है, आप इस पर हमें यहाँ पर सिर्फ जब हम आईसी उठाएंगे ना तो यहाँ पर रीडिंग देख लेंगे कि भाई हमारी रीडिंग कमांडिंग हो रही है कि नहीं हो रही है। पर ये आई टू सी लाइन है जनरली, अगर ये पूरी लाइन, अगर इस लाइन में फॉल्ट हो जाए पूरी तरीके से तो ये फ़ोन को डेड भी करती है, ध्यान रखिएगा, कुछ कुछ सेट डेड भी हो जाते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर ये इसका आउटपुट देखिए बी एल, यहाँ पे आउटपुट बी फाइव से, यहाँ पर अगर हम बात करेंगे यहाँ पे बी फाइव, तो यहाँ से इसका बी फाइव से यहाँ पे आउटपुट निकल रहा है और ये बी फाइव, और दोस्तों यहाँ पे इसके बी फाइव, यहाँ पे इसके बी फाइव से आउटपुट निकल रहा है और जो कि निकल रहा है दो कैपेसिटर पे। मैं इन दो कैपेसिटर को यहाँ पे आपको लेना चाहूँगा, देखिएगा। तो ये एक कैपेसिटर है सी जीरो, ये है सी सिक्स जीरो थ्री सिक्स और और एक और कैपेसिटर यहाँ पर है। तो ये दो जो कैपेसिटर हैं दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, ये देखिए एक कैपेसिटर ये है और एक कैपेसिटर ये है, तो दो कैपेसिटर यहाँ पर इन्होंने दिए हुए हैं, ये देखिए छत्तीस। तो ये मेन कैपेसिटर है, आप चाहें तो इस कैपेसिटर पे भी चेक कर सकते हैं कि आपको यहाँ पे आउटपुट वोल्टेज मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। अगर मैं यहाँ पे फोटो में दिखाऊं तो ये जो बड़ा कैपेसिटर है डायोड के माइनस के बाद में, ये आपके डायोड के माइनस से इस यहाँ से यहाँ तक बीट जरूर देखेगा, क्योंकि जनरली ज़्यादातर फॉल्ट ये भी देखा गया है कि इन दोनों पर लाइनें प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, फॉल्ट बहुत ज़्यादा आता है इन दोनों पर। आपने ना एक छोटा सा जंपर लगाना है, अगर आपको यहाँ से यहाँ पे बीप नहीं आ रही है ना तो यहाँ से उठाकर यहाँ पे जंपर लगा देना है। और जनरली यहीं से आपको कंटिन्यूटी देखनी है आपके डिस्प्ले कनेक्टर तक, और अगर डिस्प्ले कनेक्टर का आपको बीप नहीं मिलती है तो आपको फिर यहाँ से उठा के जंपर लेना है इसके प्लस पॉइंट से डिस्प्ले कनेक्टर तक। या तो डिस्प्ले कनेक्टर पे अगर आपको पता नहीं चल रहा है, या तो डिस्प्ले कनेक्टर पे अगर आपको पता नहीं चल रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, डिस्प्ले का पीछे का पार्ट खोल सकते हैं। ये देखिए इस तरह का, जैसा ये ऑलरेडी खुला हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ।
ये देखिए, और चलिए इसको निकाल ही देते हैं। ये देखिए, इसको खोलते हैं, ओपन करते हैं। दोस्तों आजकल जो भी काम आता है ना तो जनरली वो चार हाथों से होकर ही आता है और बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाता है, मैं सच बताऊं तो। चलिए अब यहाँ पर ही बात करते हैं। तो देखिए, जो मैं बोल रहा था कि यहाँ पर ये जो इनपुट इन, जो मैं बोल रहा था कि यहाँ पर ये जो कॉइल, ये जो इनपुट लाइन हो रही है, वो इनपुट लाइन हो रही है इस ये ये आपका कॉइल, ये आपका कैपेसिटर, और ये आपका जो कॉइल है ये आपका है मेन कॉइल, जिसको हम बोल सकते हैं कि भाई यहाँ पर आपका चार वोल्टेज इनपुट हो रहा है, ठीक है। दूसरा ये आपका मेन आईसी है, ये आपका डायोड है, और ये जो कैपेसिटर आपको बड़ा सा दिख रहा है, ये कैपेसिटर में आपको यहाँ पर मिलने चाहिए प्लस बारह वोल्टेज। अब प्लस बारह वोल्टेज में कितना भी ये हो सकता है, ठीक है। तो आ, मैं डिस्प्ले में दिखाने वाला था, देखिए डिस्प्ले में आपको ये दिख रहा होगा। तो यहाँ पर आपको ये जो दिख रही है ना, यहाँ पर एक एनोड और दो कैथोड आपको दिख रहे हैं। तो आपको एनोड से उठा कर देना, यहाँ पर इस कैपेसिटर में यहाँ पे आपको ना जंपर देना है। ये मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ, यहाँ ज़्यादा अच्छा आपको जूम देखने को मिलेगा। फिर मैं बाद में वीडियो में प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। देखिएगा इस कैपेसिटर पे आपको जहाँ से जंपर उठा देना, आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं। क्या क्या आपने देखा, तो देखा कि भाई इस आईसी में जो लाइट का सेक्शंस में ये डायोड हो गया, ये कॉयल हो गया, ये कैपेसिटर इनपुट, ये बूस्ट कॉयल से फिर ये डायोड, फिर बूस्ट कॉयल जब ये ईएन सिग्नल क्योंकि अंदर से ही आ रहा है तो उसमें हम कुछ नहीं कर सकते, पर जब आउटपुट जा रहा है तो ये डायोड के माइनस से होते हुए इस कैपेसिटर से आपके डिस्प्ले कनेक्टर पर जा रहा है। अब यहाँ पर और चीज़ हम क्या क्या दे सकते हैं, ये इसकी दो कैथोड की लाइन है, इसको कैट वन कैट टू बोलते हैं, ये इससे ब्राइटनेस कंट्रोल होती है। इस पर दो कॉयल लगे हुए हैं, एल से डबल जीरो सिक्स और एल से डबल जीरो सेवन, जो कि आपके ये जो दो कॉइल लगे हुए, ये दो कॉइल यहाँ लगे हुए हैं जिस आईसी के नीचे। तो ये आपको जरूर देख लेना है। आ, हो सकता है इसकी वजह से भी आपका लाइट ना आए, मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए ये दो कॉइल, क्योंकि अगर ये दो कॉइल में आपको ये चेक करना है कि इस पर बीप आ रही है कि नहीं आ रही है, और ये डिस्प्ले के साथ में बीप देना चाहिए, सीधी सी बात डिस्प्ले कनेक्टर कनेक्टर के साथ। और यहाँ पे आप रीडिंग भी चेक कर लेना, ये ग्राउंडेड नहीं है, ठीक है। आपको अगर ये कॉइल एक भी ओपन हो गई ना तो हो सकता है हाफ लाइट का इशू बन जाए, हो सकता है कि आ, लाइट का हाफ लाइट का इशू बन जाए। तो इसी इसमें किसी भी प्रकार का इशू आ सकता है, आधी लाइट हो गई या फिर आ, पूरी लाइट नहीं आ रही है, क्योंकि दोनों कॉइल उठ जाएंगे तो पूरी लाइट ही नहीं आएंगी। ऑब्वियस है कि डायोड का प्लस रहा कनेक्टेड है पर माइनस रहा कहाँ चला गया, तो वो तो कनेक्टेड करना जरूरी है, तभी तो पूरा आपका एक लोड बनेगा, लोड पैदा होगा, सीधी सी बात है। तो यहाँ पर अब मैं ये हो गया मेरा लाइट का, तो और जो कैपेसिटर्स ग्राउंड किए हुए हैं वो ग्राउंड जरूर देखिएगा, कोई कैपेसिटर शॉर्ट तो नहीं होंगे। सो यहाँ पे ग्राउंड आईसी के ग्राउंड जनरली आपको ये देखने को मिलेंगे, और जो कैपेसिटर ग्राउंड किया होगा वो ए टू के साथ ग्राउंड किया हुआ है, ठीक है। और एक आपको एक आपको यहाँ पे फिल्ट्रेशन के लिए यहाँ पे दिया हुआ है। इसके साथ में आपको देखना है, क्योंकि अगर ये डिस्प्ले का भी फॉल्ट हो सकता है, तो डिस्प्ले में आपको सबसे पहले यहाँ पे देख लेना है कि ये जो कैपेसिटर है सी छियालीस और सी अड़तालीस, ये आपको यहाँ देखने को मिलेगा। एक सी छियालीस आपको देखने को मिलेगा ये ऊपर, और एक आपको यहाँ देखने को मिलेगा। मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ, ये VSP और VSN का कैपेसिटर है। देखिए यहाँ के कैपेसिटर में आपको देखने को मिलेगा प्लस फाइव पॉइंट एट, मतलब फाइव प्लस फाइव के ऊपर जितना भी आपको वोल्टेज देखने को, क्योंकि वो वोल्टेज बैटरी के हिसाब से भी फ्लक्चुएट करता है। और यहाँ आपको देखने को मिलेगा जो आपको माइनस देखने को मिलेगा। बस आपको करना क्या है, रेड प्रोब से ही आपको यहाँ पर टेस्ट करना है, ब्लैक प्रोब को आपको ग्राउंड पर रखना है। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। सो दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं, और ये तो हो गया। अगर मान लो आप बोलते हो सर यहाँ पे मुझे रीडिंग आ रही है पर मुझे कोई वोल्टेज नहीं आ रहा है ना, तो इसका मतलब ये आईसी वोल्टेज बना नहीं रहा है। तो इस आईसी को वोल्टेज बनाने के लिए क्या क्या चाहिए भाई, सेम चीज़, ये चार वोल्टेज, और ये जो बूस्ट कॉइल है ये बूस्ट करता है, तो ये बूस्ट कॉइल का सही होना जरूरी है, जैसे ये है, ठीक है, ये बूस्ट कॉइल है। उसके बाद में यहाँ पर इसको एलसीडी से इनेबल सिग्नल मिल रहा है, ये देखिए ये डी फोर की लाइन पर मिल रहा है, और ये है यहाँ पर डी फोर, ये सो डी फोर यहाँ पर आपको जी आर चेक करना है। सीधी सी बात है, आपने एलसीडी लगाना, जब क्योंकि एलसीडी लगाते हैं तो उसके अंदर एक रजिस्टर होता है जो कि कनेक्ट करता है आपके ग्राफिक्स आईसी से, और जैसे ही आप एलसीडी लगाओगे वैसे ही एनेबल करेगा ताकि आपके वोल्टेज बना के आपको दे। प्लस फाइव और माइनस फाइव आपको वोल्टेज बना के देगा जब आप एलसीडी कनेक्टर लगाओगे, क्योंकि एलसीडी कनेक्शन बनाता है एक तरह से, ठीक है। तो ये जरूर चेक कर लेना। और इसकी कंटिन्यूटी आपको एलसीडी कनेक्टर पे आनी चाहिए, सीधी सी बात है। डी फोर अगर आपने आईसी उठा के चेक करना है तो वो भी कर सकते हैं आप। और ये है आपका एनेबल पी और एनेबल एन, तो आप ये जरूर चेक कर सकते हैं। ये आपका वन पॉइंट एट पॉजिटिव को एनेबल करता है और वन पॉइंट एट निगेटिव को एनेबल करता है। इसके साथ भी पर कोई भी कॉम्पोनेंट नहीं है, सीधा सीपीयू में गया हुआ है। मतलब यहाँ पर आपको करना क्या है, ये कौन से उसमें आ रहा है मैं बता देता हूँ। ये जा रहा है आपके बी टू और बी वन पर, सो इधर जा रहा है आपके B two and B one पर इधर जा रहा है। तो ये बी लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है अगर देखा जाए तो, क्योंकि बी टू बी वन तो इसका सीपीयू इसका हो गया एनेबल का, बी थ्री आपका हो गया, बी बी थ्री और बी थ्री आपका ये आईसी का ये लाइट का एनेबल हो गया बी थ्री, बी फाइव आपका आउटपुट हो गया। तो बी लाइन तो यार बहुत इंपॉर्टेंट है, चलो तो ठीक है। तो नॉर्मली अगर हम देखेंगे और ए वन और बहुत सारी चीज़ें तो उसमें ग्राउंड दी हुई हैं, खैर वो डजेंट मैटर, ठीक है। सो, ये दोस्तों यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा, बहुत आसान है। फिर से मैं बता देता हूँ, देखिए अगर लाइट के लिए चेक करना है तो यहाँ पे चार वोल्टेज भाई इनपुट, ये बूस्ट कॉइल, और बूस्ट कॉइल में बीप आनी चाहिए। आप यहाँ से डायोड में चेक कर सकते हैं, जनरली ये वाला पोर्शन भी कट जाता है जिसको हमें यहाँ से उठा के यहाँ पे जंपर मार सकते हैं। डायोड के माइनस से ये यहाँ पर आउटपुट बनाता है और ये आउटपुट बना के आपको आगे भेज रहा है। यहाँ पर आपको प्लस बारह वोल्टेज मिल जाएंगे। अगर डायोड सही है तो आपको ये आपको तो ये अगर ये डायोड सही है तो आपका वो लाइट चलेगा, अगर डायोड सही नहीं है तो भी आपका लाइट नहीं चलेगा। सो सीधी सी बात है, ये लाइट के आई टू सी कमांड होती है। प्रोटोकॉल के तहत ये सी पी यू को कंट्रोलिंग के लिए देता है। इस पर one point one point eight power से मिलते हैं, टू पॉइंट टू के रजिस्टर इनमें लगे होते हैं। और ये आपका एल सी, ये आपका ई एन सिग्नल है, यहाँ पर one point eight voltage E N signal के तहत में मिलता है। और कुछ आपके कैपेसिटर ग्राउंड है। बस सीधी सी बात है, लाइट सेक्शन इतना ही है। अगर मैं डिस्प्ले सेक्शन की बात करूँ तो यहाँ पर यहाँ पर आपको VSP और VSN चेक करना है। आपको VSP हो गया प्लस फाइव और VSN हो गया माइनस फाइव वोल्टेज। ये आपको तो दोस्तों यहाँ पर आपको VSP और VSN वोल्टेज चेक करना है प्लस फाइव। अब इन दो कैपेसिटर पे कौन कौन से, एक हो गया आपका ये कैपेसिटर, एक हो गया ये, यहाँ पर आपको चेक करना है प्लस फाइव और यहाँ पे चेक करना है ये वाला कैप, ये नहीं, यहाँ पर माइनस फाइव। ये वाले कैपेसिटर में तो आपको प्लस ट्वेल्व वोल्टेज मिलना चाहिए। ये डायोड पे एक और आपको चार, एक और बूस्ट वोल्टेज मिलना चाहिए आफ्टर पावर और यहाँ पे आपको चार, यहाँ पे चार, यहाँ पे चार वोल्टेज, ये बूस्ट कॉइल पे चार और इस बूस्ट कॉइल पे भी चार, और दोनों बूस्ट कॉइल आपकी कंटिन्यूटी भी मानने चाहिए। ये जो कॉइल लगे हुए हैं यहाँ पर, ये जो जो छोटे कॉइल है, कैट वन के कॉइल है, कैट वन कैट वन टू, ये आपको सिर्फ बीप मानने चाहिए और आपको यहाँ पर रीडिंग आनी चाहिए। अगर मैं वोल्टेज की बात करूँ तो यहाँ पे पॉइंट जीरो फोर तक समथिंग आपको या पॉइंट जीरो एट तक उसके अंदर समथिंग वोल्टेज बनने चाहिए। ये कैपेसिटर आपका माइनस फाइव एट वोल्टेज का कैपेसिटर है। सीधी सी बात यह है कि लाइट का सेक्शन कुछ नहीं, बहुत आसान है। अगर आपको अच्छी तरीके से आए तो आप बहुत अच्छे से बना सकते हैं, आपको डायग्राम की ज़रूरत नहीं पड़ती है। पर अगर डायग्राम आपने सीखना है और अच्छे से और काम करना है तो आप बिल्कुल ज्वाइन कीजिए AsiaTelecom, क्योंकि बहुत अच्छे एक्सपर्ट लेवल पे हम सिखाते हैं। तो यहाँ पर मैं एक बार यहाँ पे भी आपको बताना चाहता हूँ ये सारी चीज़ें। तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे कि भाई आप सबसे पहले इस कॉइल को चेक, ये कॉइल ओपन हो गया तो आपका इनपुट चार वोल्टेज डिस्प्ले और लाइट दोनों ही नीचे। अगर डिस्प्ले और लाइट, जैसे हमारे में डिस्प्ले और लाइट दोनों ही नहीं आ रही है ना, ये देखो हमारे साइड में डिस्प्ले और लाइट तो दोनों ही नहीं आ रही है, तो हम क्या क्या चेक कर सकते हैं भाई, हम ये कॉइल चेक कर लेंगे क्योंकि ये कॉइल से हमारा डिस्प्ले लाइट ख़राब हो भाई। और उसके बाद ये डायोड चेक, डायोड का खैर हमारा सीन नहीं है, इससे सिर्फ लाइट का प्रॉब्लम है, पर डिस्प्ले में ग्राफिक्स दिखेगा। तो ये डायोड हमारे दोनों के लिए नहीं है क्योंकि हमारा दोनों ही नहीं आ रहा है, तो हम ये कॉइल चेक कर लेते हैं। और दूसरा हम बात कर लेते हैं ग्राफिक्स नया आना, अगर ग्राफिक्स आता तो हल्की सी लाइट भी आती, बट अगर तो ये इस कॉइल के बाद में अगर हमें चेक करना है तो फिर हमारा सिर्फ मेन ये आईसी ही बचता है दोस्तों। मैं सच बताऊं, ये कॉइल चेक कर लेता हूं और ये आईसी चेक कर लेता हूं, क्योंकि उसके बाद में फिर, क्योंकि मेरा मतलब सपोज मेरा ग्राफिक्स आता पर लाइट नहीं आता, तो फिर मैं क्या क्या चेक करता, ये कॉइल चेक कर लेता, ये मेन कैपेसिटर चेक कर लेता, ये क्या ये ये आपको डायोड चेक कर लेता, ये आपका ये वाला बूस्ट कॉइल चेक कर लेता, इसमें आने वाली ईएन सिग्नल के लिए इसको रिवॉल्व कर लेता, इसको चेंज कर देता। या फिर मैं इसके अंदर माइक्रो जंपर करके वन पॉइंट एट वोल्टेज के पावर डाल या वन पॉइंट एट वोल्टेज इसमें इनपुट कर देता। तो अगर मैं डिस्प्ले की बात करूँ तो मैं क्या क्या चेक करता, मैं डिस्प्ले में यहाँ पर आपका प्लस फाइव, यहाँ पर आपका माइनस फाइव, ये बूस्ट कॉइल, सिर्फ दो चीज़, ज़्यादा है नहीं इसमें कुछ। और ई एन सिग्नल जो इसके अंदर आते हैं वो डायरेक्टली चेक करता, क्योंकि डिस्प्ले में इसमें कुछ है होता ही नहीं है।
और बाकी कुछ कैपेसिटर मैं ज़रूर चेक करता रेफरेंस के लिए, अगर कोई शॉर्ट होते तो उसको ज़रूर चेंज करता। तो दोस्तों I hope कि आपको ये पसंद आए जिस तरीके से मैंने आपको बताया है, थोड़ा स्पीड में बताया है क्या कि वीडियो आपको बहुत लंबा ना हो जाए, क्योंकि बहुत स्पीड में बताने से हाँ मुझे पूरा यकीन है कि आप सभी लोगों को समझ में आया होगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ये भी बताइएगा कि आपको ऐसे वीडियो अच्छे लगे तो आगे भी आपको ऐसे वीडियो चाहिए, उसके लिए जितना हो सकता है कमेंट कीजिए, कमेंट इस बार ज़्यादा से ज़्यादा कीजिएगा। चलिए अब काम करते हैं इस वीडियो पर प्रैक्टिकली।
तो देखिए लाइट आ चुकी है। चलिए तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये सेक्शंस की मैंने बताया पूरी तरीके से। अब देखिए मैं इस पर यहाँ पर चालू वीडियो में भी आपको पूरा बता सकता हूँ, पर Video रिकॉर्डिंग करने में दिक्कत आ रही है, जो कि मेरा यहाँ पे एक कैमरा लगा था, आपने देखा था आईफोन, वो एक्चुअली उसमें स्टोरेज फुल हो चुकी है और वो वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पा रहा है, तो इसलिए मुझे थोड़ा वीडियो रिकॉर्ड करने में दिक्कत आ रही है। नहीं तो मैं आपको पूरा वोल्टेज के साथ इसको और प्रॉपरली अच्छे तरह से समझा देता, पर कोई बात नहीं, जब आप क्लास में आएंगे तो आपको बहुत अच्छे से इसमें बहुत अच्छे से मैं आपको आगे समझा सकता हूँ। ऐसे ही और भी सर्किट जिसमें आपको बहुत अच्छा, आपको प्रोफेशनल काम करने में मज़ा भी आएगा और आपके सारे काम बनेंगे। तो देखिए अब हमारे यहाँ पर चार वोल्ट हमें बन रहे होंगे, क्या क्या हमारे कहाँ कहाँ वोल्ट बने होंगे थोड़ा देख लीजिएगा। यहाँ हमारे चार वोल्ट बन रहे होंगे, यहाँ यहाँ हमारे चार, ये इस कॉल पे हमारे बूस्ट कॉल पे चार, यहाँ पर हमारे प्लस यहाँ सत्रह बीस वोल्ट समथिंग यहाँ पे कुछ बन रहे होंगे, सेम चीज़ यहाँ पे बन रहे होंगे। ये दो हमारी कैथोड की लाइन है, और भी कुछ यहाँ है नहीं है। देखिए तो ये फ़ोन मेरा लगभग ये ये देखिए ये फ़ोन मेरा ऑन हो चुका है यहाँ पर, जैसे कि आप देख रहे हैं। चलिए तो यहाँ पर अब मेरा प्लस फाइव वोल्टेज और यहाँ पे माइनस फाइव वोल्टेज बन रहा होगा, जो कि प्लस फाइव के ऊपर समथिंग प्लस फाइव पॉइंट एट जबकि लिखा हुआ है, वो फाइव पॉइंट फोर भी हो सकता है। मैंने बताया बैटरी के हिसाब से फ्लक्चुएट करते हैं वोल्टेज, और इस हिसाब से मेरे यहाँ पे वोल्टेज बन रहे होंगे। तो ये दो, ये वाला जो कॉइल है हमारा बूस्ट कॉइल, ये हमारा एलसीएम का हो गया, ये वाला बूस्ट कॉइल हमारा हो गया लाइट का, ये हमारे हो गए कैथोड की लाइन, ये हो गए हमारा वीएसपी की लाइन, ये हो गया हमारा मेन एलसीडी, ये हमारा इनपुट कॉइल और ये हमारा डायोड और ये हमारा आउटपुट कैपेसिटर। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो आपको? आपके लिए की है बहुत मेहनत, तो आपसे भी चाहता हूँ कि इस वीडियो को करें बहुत सारा प्यार, कम से कम 500 के ऊपर लाइक मुझे दे दीजिए इस बार। और मैं चाहता हूँ जितना हो सकता है प्लीज़ आप सभी लोग लाइक करें, और आप मुझे अच्छा लाइक करेंगे तो इस बार मैं आपको ऐसा ही कुछ अलग कंटेंट आपको बना के दूंगा। और मैंने इसलिए सैमसंग चुना क्योंकि सैमसंग पे जनरली बहुत कम वीडियोस में बने हुए हैं और प्रॉपर इसमें तरीके से बने नहीं हैं, और आपको भी पता चलेगा कि जो AsiaTelecom ज्वाइन करने वाला है कि उसको यहाँ पे आके क्या मिलने वाला है। ठीक है, थैंक यू वेरी मच. तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये Video, आप बताइएगा कमेंट करके ज़रूर, और इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। इस Video में की है बहुत मेहनत, और कोशिश यही है हमेशा कि आपको दें हमेशा बेस्ट है बेस्ट, और आपका प्यार चाहिए ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स से जुड़ सकें और ज़्यादा से ज़्यादा हमें लाइक मिल सकें। दोस्तों ये Video हमने डाला हुआ है लॉकडाउन के थ्रू चलते हुए। मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ स्टेटस की, बहुत सारे लोग पूछना चाहते हैं सर क्लास कब से लग रही है। तो अभी बारह अगस्त तक ट्रेनों को रद्द कर दिया गया, जैसे कि आपको पता है नए नियम के हिसाब से। तो बारह अगस्त तक तो भाई अभी कोई क्लास नहीं है। बारह अगस्त के बाद फिर हमारा हो सकता है कि जो हमारा जो पहला बैच हमारा जो हमारा फरवरी के बाद में जो हमारा मार्च के मार्च का बैच लगना था ट्वेंटी एट मार्च का, वो हम हमारा लगेगा अट्ठाईस अगस्त को। तो मैं आपको डेट भी बता देता हूँ। तो जो लोग वहाँ पर एनरोल करा चुके हैं, बुकिंग करा चुके हैं ऑलरेडी, उनको बताया भी जा चुका है कि भाई आपको अगस्त में हम बुलाएंगे, और जो उसके बाद वाली है वो हम उसको अगस्त के बाद बुलाएंगे। इसलिए क्योंकि यहाँ पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आपको लगता होगा यार जब मुझे जाना होगा तब मैं कॉल कर लूंगा और आपको अगले दिन सीट मिल जाएगी। यहाँ हमारे यहाँ ऐसा बिल्कुल नहीं है, हमारे यहाँ ऑलरेडी प्री बुकिंग चलती है और बहुत पहले ही हमारे आगे के बैच बुक हो जाते हैं। तो आप भी अभी इसी नंबर पर कॉल करके अपनी बुकिंग करा लीजिए, क्योंकि हो सकता है नहीं तो आपको मिले एक, एक बहुत ज़्यादा दूर का बैच, क्योंकि फिर लॉकडाउन खुलने के बाद भी आप फिर और घर बैठना नहीं चाहेंगे। आप भी चाहेंगे कि मैं जितना जल्दी हो सके प्रैक्टिस पे आ जाऊं और इस काम को सीख लूं, ताकि अपने दुकान पर उतर कर आप भी कर सकें बहुत अच्छा काम। तो इसके साथ मैं आपको बताना चाहता हूं कि दूसरे चैनल पे मैं आपको एक Video देने वाला हूं यूएफएस के बारे में। यूएफएस और ईजी जेटेक में लोगों को बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है। लोग समझ रहे हैं कि मैं ईजी जेटेक खरीद रहा हूँ ईमेट के साथ, उसमें यूएफएस चिप्स, उसमें यूएफएस एडेप्टर साथ में आ रहा है, जो कि बिल्कुल ऐसा नहीं है। सो इस पर प्रॉपर तरीके से पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ कितने रुपए का एक मार्केट रेट के साथ आपको बहुत अच्छा दाम पर मैं आपको वो Video बना के दूंगा, और Video को जरूर वॉच कीजिएगा। तो थैंक यू वेरी मच. तो दोस्तों कैसा लगा Video आपको? आई होप बहुत अच्छा लगा होगा। चलिए ठीक है, थैंक यू वेरी मच. और अगर आप हमारे इंस्टीट्यूट ज्वाइन करते हैं तो आपको मिलेगा हमारे इंस्टीट्यूट में क्या क्या चीज़ सीखने के, तो सिलेबस तो हमारा बहुत सारा है, उसको एक Video में बता पाना बहुत दिक्कत की बात है। इसलिए अगर आपको जानना है तो आप हमारी वेबसाइट में जा सकते हैं W W dot AsiaTelecom dot info, या तो आप कर सकते हैं आप हमें कॉल कीजिए आप, और क्योंकि इससे ऊपर भी आपको किस तरीके से बताया जाएगा, क्योंकि बहुत हद तक भी एक वेबसाइट में डालना एक चीज़ है, पॉसिबल नहीं हो पाती है। दूसरी बात, आपको क्या मिलेगा जो एक बेस्ट आपको बताएगा, जो कि कोई दूसरा शायद ही दे पाए। तो सबसे पहले तो आपको मिलेगा नंबर वन पे, यहां पर आपको दिख रहा होगा, वो है इंस्टेंट कॉलिंग सिस्टम। मतलब दोस्तों क्या होता है कि मोबाइल की फील्ड ना, ये इलेक्ट्रॉनिक फील्ड है, ये बिल्कुल नई नई चीज है, हर दिन दस हजार टाइप के नए मोबाइल, नए सर्किट आ रहे हैं। अब जैसे फॉर एग्जांपल Redmi Note 8 की बात करें, उसमें जो लाइट आई आ रही है, मुझे नहीं लगता कि बहुत से लोगों को नॉलेज होगी, पर जिनको नॉलेज है वो अपडेट हो रहे होंगे। पर आ, उनका क्या, जो सिर्फ छह लाख की आईसी सीख कर चलेगा या बारह बॉल या नौ बॉल, तो उसके ऊपर क्या, मतलब सोलह लाख उसके ऊपर क्या। तो वही चीज है, एक स्टूडेंट को एक ऐसा इंस्टीट्यूट ज्वाइन करना चाहिए जो अपडेट देता हो, जो आपको लगता हो समय समय पे आपको अपडेट दे रहा हो, जो आपको एक बार सिखा के छोड़ ना दिया हो। क्योंकि दोस्तों सिखा तो हम बहुत बेस्ट देते हैं, आपको तो पता ही, हमने इतने स्टूडेंट पढ़ाए हैं, हमने एक हज़ार स्टूडेंट से ज़्यादा हमने अपने इंस्टीट्यूट में लोगों को पढ़ाया है और बहुत अच्छा हमारा बैकग्राउंड और बहुत अच्छा हमारा एक्सपीरियंस रहा है इस इंस्टीट्यूट में स्टूडेंट के साथ। पर दोस्तों मैं सच बताऊं कि नंबर वन पे आपको मिलेगा इंस्टेंट कॉलिंग सर्विस। मतलब यहाँ से जाने के बाद अगर आप अपनी दुकान पर बैठे हैं तो आप अपने टीचर, कोई से भी टीचर को कोई भी स्टूडेंट कॉल लगाएगा तो ऑब्वियस है कि वो पढ़ा रहा होगा उस टाइम पे, तो वो कैसे कॉल उठाएगा। सो आप इंस्टेंटली कॉल सर्विस में हमारी टेक्निकल टीम से बात कर सकते हैं उस टाइम पे, और वहां पे आप EMMC लेवल तक क्या उनसे सवाल पूछ सकते हैं जो आपको बहुत हद तक सोल्यूशन देंगे। और उसके बाद तो फिर हम बैठे ही हैं। तो दूसरे नंबर फिर आपको मिलेगा यहाँ पर, दूसरे नंबर पे आपको जो मिलेगा जूम ऐप के थ्रू, ये सबसे मेन अपडेट है। एक तो इंस्टेंट, ये तो हो गया वर्ल्ड लेवल पे अपडेट, दूसरा हो गया जूम ऐप। जूम ऐप में दोस्तों हम पर्टिकुलरली दोस्तों हम पर्टिकुलरली खुद टीचर आकर हर महीने में अपने हर बैच के स्टूडेंट को अपडेट करते हैं। जैसे लाइट सेक्शन हो गए, अब लाइट में क्या नया लाइट आया, कौन सा सेक्शन नया लाइट में आ गया, जैसे Redmi Note 8 Pro की मैंने बात की है, अभी कौन सा आ रहा है, या पावर आईसी के अंदर उसमें और क्या क्या सर्किट बन रहे हैं। सो ये सेक्शन को हम पूरा आ, उनको विजुअलाइज करके पूरा उनको सर्किट को एक्सप्लेन करते हैं कि कैसे वर्क ऑफ फ्लो, जैसे वर्क ऑफ फ्लो बोलते हैं जिसको, उसको पूरा एक्सप्लेन करते हैं ताकि उनको पूरा इनपुट आउटपुट EN, जो भी उसकी कमांड लाइन है, जो भी I2C या जो भी उनके जो भी उनके अलग प्रोटोकॉल, जो उनकी सप्लाइयां हैं, वो सारी सप्लाइयां उसमें हम शेयर करते हैं उनके साथ में। तीसरा यहाँ पे आपको मिलेगा जो ग्रुप के साथ, जो नॉर्मली हर इंस्टीट्यूट दे ही देता है व्हाट्सएप ग्रुप में आप एवरी टाइम, क्योंकि उसमें क्या होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट और भी होते हैं जो अपना भी शेयर करते हैं डाटा और आपका भी, आपसे भी डाटा वो लेते हैं और उससे सीखते हैं। सो ये तीन चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे इंस्टीट्यूट में, जो बहुत बड़ी लेवल पे है। अगर आप ज्वाइन करते हैं तो आप ये सोच के, आप ये मान के चलिए कि हम आपको जिंदगी भर नहीं छोड़ने वाले हैं, क्योंकि हम जानते हैं आपने एक मेहनत से पैसा, क्योंकि हम जानते हैं कि आपने मेहनत से पैसा कमाया और मेहनत से पैसा कमाकर आपने एक इंस्टीट्यूट को ज्वाइन किया है। यहाँ हम आपको साथ कभी नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि हमें पता है कि अपडेट बहुत जरूरी है इलेक्ट्रॉनिक फील्ड में। सो, जुड़े रहे इसी तरह। Thank you very much. और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। Thank you very much.
Left side को सर हमने चालू किया है।
हम्म, और कंपोनेंट के बारे में क्या कहना चाहते
कंपोनेंट में सर यहाँ।
स्पेशल चीज दिखा रहे हैं, हालांकि स्पेशल नहीं है, कॉमन है, फिर भी एक हम हमेशा वीडियो में एक।
दुर्गेश सर को और फिरोज सर को और आने वाले समय में देने वाले हमारे।
और उसका माइंड क्लियर है कि मुझे करना है तो उसके लिए एक महीना भी बहुत है।
ठीक है, एक बार जोर से क्लैप कर दीजिए इनके लिए, आईसी लगाए हैं। Thank you very much sir.
An ISO 9001 and 2008 Certified Institute. AsiaTelecom. Advanced Mobile Repairing Institute. Call for admission 9644139972. Download mobile free repairing Android apps. Link in description.